Hey guys, welcome back to my YouTube channel Y T service. तो गाइस आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस तरह से हम Amazon business account को क्रिएट करते हैं। गाइस मैं बता दूं कि Amazon seller account एक अलग होता है और Amazon business account एक अलग होता है। तो हम आज और बात करेंगे बिजनेस अकाउंट को, इसको बनाने पर हमको क्या लाभ होता है, इसमें किस चीज़ की जरूरत पड़ती है, इसमें सारा कुछ कवर करने वाले हैं। तो मैं पहले बता दूं आपको गाइस के इसको क्रिएट करने के लिए आपको एक जीएसटी नंबर की जरूरत पड़ती है। एंड आप जब इसको क्रिएट कर लेते हैं तो आप कुछ भी परचेज करते हैं Amazon business account से तो आपको अठारह परसेंट की जीएसटी फ्री हो जाती है। यानी कि मान लो आपका सौ रुपये का कोई प्रोडक्ट लेते हैं तो उसमें अठारह रुपये आपके डिस्काउंट हो जाएंगे। तो गाइस इस वीडियो को एंड तक जरूर देख लेना किस तरह से क्रिएट करते हैं, क्या प्रोसेस है, तो बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप ले लेना। अगर आपने कुछ स्टेप छोड़ दिए तो आपका अकाउंट पेंडिंग में चला जाएगा, आपका अप्रूव्ड नहीं होगा। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे YouTube channel Y T service को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को जरूर दबा लेना, क्योंकि जब भी कोई वीडियो आए तो नोटिफिकेशन आपको पहुंच जाए और आप उस वीडियो को लाभ ले सके। तो चलिए दोस्त वीडियो शुरू करते हैं, लैपटॉप की स्क्रीन पे चलते हैं।
गाइस हम आ गए अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे। तो सबसे पहले आप अपना कोई एक क्रोम ब्राउज़र ऑन कर लीजिए या फायरफॉक्स भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने क्रोम ब्राउज़र यूज़ किया है। तो आपको यहाँ वाले अमेज़न के पेज की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आप डायरेक्ट क्लिक करके आप इस साइट पे आ सकते हैं, अमेज़न की साइट पर, जहाँ पर आप रजिस्टर now कर सकते हैं। आपको कहीं गूगल पे सर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको डायरेक्ट अमेज़न की ऑफिशियल साइट आप यहाँ देख सकते हैं, ऑफिशियल साइट से आ, आ सकते हैं। और रजिस्टर now पे आपको क्लिक करना है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। तो रजिस्टर now पे हम क्लिक करते हैं। रजिस्टर now पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा let's start creating your Amazon business account. तो मैं आपको पहले बता देता हूँ, कोई आप अगर एक मिस्टेक भी करते हैं तो आपका अकाउंट चौबीस टू अड़तालीस आवर्स के लिए अप्रूव पेंडिंग में चला जाता है। अगर आप बिल्कुल सही सही डिटेल सबमिट करेंगे तो आप देखेंगे इंस्टेंट अप्रूव्ड हो जाता है। कभी कभी केस में थोड़ा टाइम लग जाता है चौबीस घंटे का, लेकिन आपका अप्रूव्ड हो जाता है। तो let's start creating Amazon business account. तो आपको यहाँ पे एक ईमेल आईडी मांग रहा है, तो हम यहाँ पे अपना एक ईमेल आईडी डाल देते हैं। तो हम यहाँ से अपना एक ईमेल आईडी क्लिक कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे हम अपना ईमेल आईडी को गेट स्टार्ट पे क्लिक कर देते हैं। ठीक है, तो हमने गेट स्टार्ट पे क्लिक किया तो यहाँ पे मांग रहा है your name, email और पासवर्ड एंड पासवर्ड अगेन मांग रहा है। तो your name में आपको वही नेम डालना है जो आपके जीएसटी नाम में यानी लगा हुआ है। तो यहाँ पे हम जीएसटी नाम पे जो नाम डाला है वो वाला हम यहाँ पे इंटर कर देते हैं। तो हमने यहाँ पे क्लिक कर दिया एंड पासवर्ड को हम यहाँ पे सेट कर लेते हैं कोई एक अपने हिसाब का।
तो एक नेक्स्ट स्टेप पे हमको क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर आपको ओ टी पी जाएगा। तो यहाँ पे हम एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं और हम यहाँ देखेंगे कि verify your new Amazon account. तो यहाँ से हम कॉपी कर लेते हैं ओ टी पी को और वहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे हम क्रिएट your Amazon account पे क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे हमारा Amazon business account create अभी नहीं हुआ है। आप यहाँ देखेंगे कि ऑटोमेटिक यहाँ पे नाम फिल हो चुका है एंड बिजनेस फ़ोन नंबर में हम यहाँ पे कोई एक फ़ोन नंबर लिखेंगे, जिससे कि यहाँ पे हम अपना फ़ोन नंबर दे देते हैं, जिससे आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिल जाए। यहाँ पे लिखा send me notification about my account verification, तो हमें यहाँ पे क्लिक कर लेना है। तो हम एक बार रीचेक कर लेते हैं, यहाँ पे यहाँ पे सही है। अब आप नीचे थोड़ा सा देखेंगे तो G S T I number fill करने के लिए है, लेकिन उससे पहले कुछ स्टेप है। तो हम पहले G S T I number fill कर लेते हैं। यहाँ पे उसको पेस्ट कर देते हैं और वैलिडेट पे क्लिक कर लेते हैं। हम जैसे ही वैलिडेट पे क्लिक करेंगे तो हमारा यहाँ पे कंफर्म हो चुका है कि आपका जो जी एस टी नंबर है बिल्कुल राइट है। एंड बिजनेस टाइप पे हम अपना सोलो प्रोप्राइटरशिप रखते हैं, जो जैसा आपका प्रोप्राइटरशिप है तो यहाँ पे सोल प्रोप्राइटरशिप आपको क्लिक कर लेना है। इंडस्ट्री में आपको रिटेल क्लिक कर लेना है आप अपने अनुसार। एंड आप देखेंगे कि नीचे जो इंफॉर्मेशन फिल करनी थी वो ऑटोमेटिक फिल हो जाती हैं। तो हमको नीचे खाली सबमिट पे क्लिक कर लेना है। सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे एक छोटा सा एरर आ रहा है। सजेस्ट एड्रेस आपका आ रहा है two zero one double zero five, तो यहाँ पे हम फाइव लिख देंगे जिससे कि इसका मैच हो जाए। तो हमने सबमिट पे क्लिक कर दिया एंड यहाँ पे we are saving your account, तो हमारा चेक कर रहा है ऑटोमेटिक सिस्टम। तो यहाँ पे हमें दस से पंद्रह सेकंड का वेट कर लेना है एंड वो आपको बता देगा कि आपका अकाउंट वेरीफाई हुआ है या नहीं हुआ है। तो आप यहाँ देखेंगे कि thank you we have verify your account, यानी अमेजन ने बोल दिया है कि आपका अकाउंट वेरीफाई हो गया है। अब आप कुछ भी परचेज करेंगे अपने अकाउंट से तो आपको अठारह अठारह परसेंट की जी एस टी फ्री हो जाएगी। तो हम यहाँ पे एक बार इनबॉक्स में फिर से चेक कर लेते हैं और यहाँ देखेंगे कि अमेजन से एक आ, मेल आया, इसको ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे लिखा है your business account on Amazon dot in has been activated. तो यहाँ पे हम इसको ओपन कर लेते हैं और आप उनके ऑफिशियल ईमेल को पढ़ सकते हैं। We are लिखा है welcome to Amazon business, the information you provide has been verified and your account registered is now completed. तो यानी जो आपने डिटेल सबमिट की है वो आपका कंप्लीट हो चुका है आपका स्टेप। तो यहाँ से आपका स्टेप पूरा खत्म हो चुक, चुका होता है। यही स्टेप आपके हर बार आप जब भी आप अपना अकाउंट क्रिएट करें तो यही आपको स्टेप लेने हैं। तो I hope guys आपको वीडियो सही लगी होगी, नॉलेजफुल लगी होगी। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले यार, क्योंकि इस तरह की क्वालिटी वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्त वीडियो को यहीं तक रहने देते हैं। Thank you.